दोस्तो अभी तक अगर आपने मामल बॉंसाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यह गंटी का बटन दबाएं प्राकि जैसे ही मैं नया वीडियो डालू आपको मैसेज मिल जाए नमस्कार दोस्तो मैं व इस तरह से एक कट हम इस तरह से नीचे लगाएंगे और सेम ऐसा ही कट एक ऊपर लगाएंगे अब एक कट यहां पर लगाएंगे दोनों कट लगाने के बाद एक कट हम इस तरह से बीच में कट करेंगे दोनों कटों को मिलाकर और बीच का बार्क है वो इस तरह से निकाल ल हुआ तो इन दोनों का mixture हम इसमें यूज करेंगे सिर्फ garden soil भी यूज कर सकते हैं लेकिन को कोपी स्थी है थोड़े नमी बने देगी क्योंकि यहां पर गर्मी तेज है अब हमें क्या करना वह एक पॉली थीन लेनी होगी गर्मी यूज इने वाली जो पॉली बैग होती है वह एक पॉली बैग ले लेकिन ट्रास्पेरेंट ले तो अच्छा होगा ताकि हमको इसका जो रजल्ट हो पता सलता रहे देखे इस तरह से यह एक इसमें कांटर लगा वह करना कि अदर बाद यूज सोहव जालें तो नीचत गिरेंगे इसको लिए सबसाइन सके हमहें और आप जो हिसम अहल्का पानी डाल करेंगए एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे और उसको इस तरह जो बार्व एक पैं jóब लगा देंगे अब इसके तार तरफ जो पोली सीन है यह हम कवर कर देंगे कवर करके इसको थोड़ा टाइटली हम बांग देंगे यह द्यानक्य कि इसको आप एटाइट कर दें अधरवाइस जो आपका सोईल है वो ड्राय हो जाएगा और जो रूट से वो सूख जाएगी ट्रांस्पेरेंट पोली वेग लेने का यह बेनिफिट है कि इसमें जब रूट साइगी तो हमको पता सल जाएगा इसको हम ग्रोने के लिए छोड़ देसे हैं और मैं इसके अप्लेट के साथ दब को दूबारा मिलूँगा तो के दोस्तों आपको याद हो काम ने यहां पे एक एर लेरिंग की ती मोस मिके ट्री पे देख श्यूरा यह बर्यूट से हो पाफ यह बार निकाल जाए था उसके बाद मैंने जो यह एक्स्रा है यह मैंने बाद में इस पर लगाए था इसके बालिय हो पॉली बैक कोई श से कुचर और एक बाद में इस पर दीशा है तो यह गदा झाल जाए था तो आज मैं सोतर हूं इसको बाहर दिख रही होगी इसलिए मैंने वह दूसरे पूली बैग है वह यहां पे इस से कवर किया था और उसके बाद इसमें जो मिटिश की वह जल्दी ड्रायों बिकोज एलि नहीं था तो आज मैं इसको रेमुव कर दू है काफी मोटी जो ब्रांच है जिस पर मैंने एर लेरंग की है और इसके साथ में जो यह वाली व्रांच आपको दिख्ती है मैंने इस पर एर लेरिंग किती हैं देखे मैं आपको दिखाता हूं नेचे की साईल यह देखे इस पर तो आज इन दोनों को मैं यहां से रिमूब करूँगा और हमारे गार्डन एरिया में हम लगा देंगे इसको इसको यहां पर सूल बोलते हैं यह इस पर बहुत बड़ी बड़ी होते हैं अगर आप भी मोस्मीं के ट्री पर इस तरह से एर लेरिंग करें तो इस चीज का दियान कि इससे मैं इसको कट कर दूँगा ओके तो देखी जो एर लेंगे वो मैंने रिमूब कर लिए मैं इसको यहां से निकाल देता हूं जो छोटी वाली है इसको भी हम रिमूब कर लेते हैं हम इसको भी यहां से रिमूब कर लेते हैं यह देखिए उस तो देखिए जो पहली जो बड़ी वाली है यह करीब 5 फूट के लगबग है तो दुसको देगे जो अगर आप 5 फूट का जो ट्री है अगर आप सीट से ग्रो करते तो इसमें काफी टाइम लगता और जो सेकंड वाल है यह भी तीन फूट के करीब होगा तो इतने बड़े-बड़े प्लांट अगर टेक्निक है तो इस टेक्निक से क्या है कset क्या है ऐ tillsसे बड़े ट्री होते हैं उन टी से ही अपने लिए प्लांट से बना सकते हैं एक प्लांट से काफी प्लांट त्यार कर सकते हैं अगर आपकी पास कोई फूट केट्र्वाट तो उस पर रप एयर-डेन्ग केजिए और उ के बाद हम इस पर और एर लेरिंग कर सकते हैं इसी प्लांट पर इसकी रूट्स देखिए आपको दिख रही होगी काफी अच्छे से जो रूट्स है इसमें आ चुकी है और यह ऐसा रेजल्ट इसका तब है जब इसका सोईल ड्राई है अगर इसको अच्छे से मैं जैसे मैं इसको पर किया था अगर यह वैसे रहता तो और भी अच्छे से रूट्स इसमें आ जाती लेकिन यहां से देखिए आपको दिख रही होगी यह जो फट चुका है क्योंकि जो चिड़ी है उसने यहां से इसको निकाल दिया था ओकी दोस्तों तो अब हम चलते हैं और लेरिंग हमने की थी वह यहां पर लगांगा देखिए दोस्तों इस पर जो रूट्स है वह अच्छे से आ गई है अब मैं इसको लगा दूँगा मैंने इसके उपर की जो यहां पर जो स्कूल थी यानि की जो कांटे थे बड़े उनको मैंने रिमूव कर दिया है जो इसकी आप अच्छे से इसके दबा देंगे राई त्री और घेले ने हमारी जो फैसरा वह अब मिटी यह अच्छे से बर देंगे बादने के बाद किसको अच्छे से दबा देंगे दोस्तों जब आप एर लेनिंग करें और आप अगर पोर्ट में उसको लगाते हैं तो एक चीज़ कर दियाना कि उसकी जो हाइट जादर ना रखे मुझे भी इसको यहाँ से कट कर देना चाहिए लेकिन मैं अभी इसको वेट करूँआ जब मुझे लगेगा कि जो प्लांट हमारा ड्राइ होने लग रहे है तब मैं इसको यहाँ से करूँआ क्योंकि हो सकता है यह सर्वाइब कर जाए इसका सर्वाइब करने का जो मुझे कारण लग रहे है कि यह इतना बड़ा भी सर्वाइब कर सकता है वो यह है कि यहाँ पर नम्बर एक तो चाहे रहा नेकी बडे ट्री है उनकी चाहे आप को यहां पे मिल जाएगी और लिए जी वहां और नम्बर दो यहां का जो शोयल है काफी अच्छा है और की मैठीर चएंवा यहांपर यदे जो बडे ठी उसकी जो पतियां यहां पर गिरती है उसका जो कंपोस्ट है वो त्यार हो जाता है और यहां पर जो केंचुए होते हैं वह काफी इस मिट्टी में तो यहां की मिट्टी काफी उपजा हुआ है तो आप शाओ अधिक है अच्छे से इस्ट आप पहुत जायेगा तो आप भी हो अपने पास काफी पलांट इस तरह से त्यार कर सकते हैं बड़े ट्री आपके पास अगर है तो उनसे आप एर लेरिंग करके अपने लिए पूद्धित्यार कर सकते हैं यह काफी इजी मैं थेड़ है और बहुत ही अच्छा मैं थेड़ है ओके दोस्तों नेक्स्ट वीडियों फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार शुक्रिय है टूसा है और है मैं थे नहीं दूसर खी चाहिए एरिंगित्यार को स्कते है सब्सेट स्कते है